घटना छतरपुर के ग्राम झमटुली की है, जहां एक पुलिस आरक्षक के साथ भीड़ के द्वारा दौड़ा दौड़ा कर मारपीट करने का मामला सामने आया। आइए जान लेते हैं क्या था पूरा माजरा। बमीठा थाना क्षेत्र के ग्राम झमटुली में छतरपुर पुलिस के एक आरक्षक के साथ मारपीट करने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। मारपीट का वीडियो विचलित कर देने वाला है। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि आरक्षक के पीछे एक दर्जन से ज्यादा लोग डंडा लेकर दौड़ रहे हैं। किसी तरह वह जान बचाने के लिए एक घर में घुसता है, जहां भीड़ उस पर टूट पड़ती है। भीड़ के द्वारा डंडों से सिपाही की मारपीट की जाती है और फिर लोग मौके से भाग जाते हैं। आखिर ऐसा क्यों हुआ, जानने पर पता चला कि दरअसल बमीठा थाने की पुलिस क्षेत्र में कोरोना कर्फ्यू का पालन कराने पहुंची थी। शुक्रवार को झमटुली में बाजार लगता है। बाजार में भीड़ को रोकने के लिए डायल सौ में मौजूद ड्राइवर और एक सिपाही यहां पहुंचते हैं। यहां लोगों को दुकानें बंद करने को कहते हैं। हल्लनपुरी नामक एक व्यक्ति दुकान बंद करने से इनकार कर देता है तो सिपाही संतराम उसे डंडा मार देते हैं। डंडे की चोट के कारण हल्लन के सिर से खून निकलना शुरू हो जाता है और खून को बहता देख हल्लन सहित अन्य लोग डंडा लेकर पुलिस की ओर दौड़ पड़ते हैं। डायल सौ का ड्राइवर जान बचाने के लिए गाड़ी लेकर भाग जाता है, लेकिन आरक्षक संतराम भीड़ से नहीं बच पाते। भीड़ उन्हें दौड़ाते हुए खदेड़ती रहती है। इसी बीच एक घर में शरण के लिए घुसे संतराम पर पीछे से पहुंची भीड़ जमकर डंडे बरसाती है। किसी तरह आसपास के लोग जमा होते हैं और मारपीट कर रहे लोगों को मौके से भगाते हैं। बता दें कि कोरोना कर्फ्यू का पालन कराने झमटुली गई पुलिस पर हमले की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पुलिस बल को भेजा गया। घायल आरक्षक का इलाज कराने के बाद मारपीट करने वालों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जाएगी।